and a very warm welcome to Dr. Noshiba Salman Skin Solutions आज हम बात करेंगे different peels पे सबसे पहले तो हम नाम को थोड़ा सा describe कर लेते हैं आपने chemical peels जो है वो नाम सुना होगा chemical सारी चीजों में होते हैं उसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है जिसको आप नमक बोलते हैं उसे अगर आप NACL बोल लेंगे उसका chemical नाम बोल लेंगे तो आपको बड़ा chemical लगना शुरू हो जाएगा हर चीज बुरी नहीं होती है और हर चीज अच्छी भी नहीं हो सकती है आपके किचन में पड़ी बहुत सारी चीजें आपको एसिटिटी भी देती हैं आपकी स्किन को अलर्जी भी दे सकती हैं डर्मटाइटिस भी दे सकती हैं एक्जिमा भी दे सकती हैं कुछ भी, कोई भी चीज आपके लिए अच्छी भी हो सकती है और बुरी भी हो सकती है. Chemical Peel से डरने की ज़रूरत नहीं है. Chemical Peels आपकी स्किन के टेक्स्चर को, आपके कॉम्पलेक्शन को और एंटी एजिंग पॉपर्पोस को फुल्फिल करती है. आज हम जिस पे बात करेंगे, सबसे पहले हम करेंगे Oxygen Peel पे. Oxygen Peel को Oxygen Peel क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके अंदर एक High Amount of Oxygen जो है, वो डिलिवर की जाती है स्किन में. इसलिए इसको Oxygen Peel कहते हैं. Nevertheless, जो Oxygen Peel है, उसके अंदर Microdermabrasion भी इन्वाल्फ होता है. और उसके साथ-साथ जो है, वो आपकी Skin जो है, उसके उपर जितने White Heads हैं, Black Heads हैं, Oil जादा बनता है. वो इन सब चीजों को Cover करेगी और उसके साथ-साथ आपके Complexion को या आपकी Even Tone को Restore करेगी. ठीक है? तो इसका क्या मतलब हुआ? अगर इस मौसम में आपकी जिल्द पे Black Heads बहुत जादा बन रहे हैं, White Heads जादा बन रहे हैं, Oil बहुत जादा आ रहा है, Even Combination Skin है, कि आपके T-Zone के उपर Oil जादा आ रहा है, और Rest of the Skin जो है, वो नॉर्मल है. लेकिन आपको साथ साथ लगता है, कि आपकी Skin जो है, उसका Color या उसकी Tone Even नहीं है, डल हो गई भी है, तो आप उसके लिए Oxygen भी ले सकते हैं. ये क्या करेगी? ये आपके Open Pores पे, आपके Oil बनाने वाले Glans पे, आपके White Heads, Black Heads और उसके साथ आपको Even Tone डेगी. सम्टाइम्स आपको इसके 2-3 Sessions चाहिए होते हैं, कभी कबार एक दफा करना काफी होता है, और ये Depend करता है कि आपकी Skin पे कितना इशू चल रहा है, और हमें कितने Sessions करने की जरूरी जरूरत है. यूजिली जो है, वो एक हफते से 7-10 दिन के दर्मियान या 7-10 दिन के वकफे के बाद हम Next Session करते हैं. इसमें कोई Age Limit नहीं है, यंग्स्टर्स भी करा सकते हैं, जो Old Aged हैं वो भी करा सकते हैं, जो Middle Aged हैं वो भी करा सकते हैं, बट हम आपकी Skin को देखके आपको ज़ादा अच्छे तरीके से बता सकते हैं, घर बैट के जो आपने assess करना है, वो ये करना है कि इस मौसम में अगर White Heads, Black Heads जादा बन रहे हैं, आपकी Tone uneven है, और आपके Open Pores हो रहे हैं, या Oil जादा बन रहा है, इवन D-Zone पे, तो फिर आपने इसके बारे में सोचना है, अब हम आज जाते हैं, वाइटनिंग पील पे, वाइटनिंग पील जैसे उसका नाम उसको डिस्क्राइब कर रहा है, वाइटनिंग पील बेसिकली हम क्यूं करते हैं, हम इसलिए करते हैं, कि आपकी स्किन की जो डेट लेर है वो हट जाए, और उसके साथ साथ आपकी स्किन की Tone even हो, औ वाइटनिंग पील के लिए हमें कोई इशू नहीं है, आपकी स्किन ओईली है, आपकी स्किन ड्राइ है, या आपकी स्किन एजड है, या आपकी यंग स्किन है, हम किसी पे भी कर सकते हैं, ये दोनों पील्स जो है, इनके सेशन भी रिक्वाइड हो सकते हैं, और एक सिंगल से साथ जाना चाते हैं, healthy look के साथ जाना चाते हैं, तो आप whitening peel ले सकते हैं, males भी ले सकते हैं, और females भी ले सकती हैं, एक single peel जो है, वो भी आप ले सकते हैं, और अगर as a treatment हम आपके उपर ये कर रहे हैं, तो फिर usually हमें 2-4 sessions तक जाना पर सकता है, जो दरम्यान में वकफा है, वो वही साथ से 10 मिनट का रहता है, जो whitening peel है, उसकी बहुत अच्छी बात ये हैं, कि आप कहीं बे भी कर सकते हैं, आप face पे कर सकते हैं, eyes के around कर सकते हैं, आप अपनी neck पे करवा सकते हैं, आप अपने हाथों पे करवा सकते हैं, आप back of the neck पे करा सकते हैं, आप even ये वाला area decalte उस पे भी करवा सकते हैं, कोई issue नहीं है, कोई problem नहीं है, इसको करवाने के बाद आपको किसी खास ऐतियात की जरूरत नहीं है, हाँ ये नहीं होगा, कि हम आपको पील करके भेज रहे हैं, तो आप घर जाके वो दो घंटे किचन में लगा रहे हैं, ये आपने नहीं करना, और इसके इलावा ये lunch time procedures हैं दोनों, इसके लिए किसी खास ऐतियात की जरूरत नहीं है, कोई आपको घर में बैटने की जरूरत नहीं है, या ऐसा नहीं होगा, किसके बाद आप make-up नहीं कर सकते हैं, या किसी function में नहीं जा सकते हैं, या फिर आपकी skin जो है, वो extremely dry होके उतरना शुरू हो जाएगी, दोनों peels में से किसी peels के साथ ऐसा नहीं होता, I think so, कि आपको एक अच्छा idea हो गया होगा, कि peels से डरने की जरूरत नहीं है, पील आपकी skin के texture को, आपकी skin के color या tone को restore करती है, और आपको healthy और fresh skin देती है, इससे डरे नहीं, बलके इसका फाइदा उठाएं,